नमस्कार, मैं अदिति और आप देख रहे हैं न्यूज़ नाउ.
मुंगेर निवासी कोरोना मरीज सैफ की मौत ने जहां एक ओर पूरे बिहार को लॉकडाउन करवा दिया है, वहीं दूसरी ओर मुंगेर में दो और कोरोना पॉजिटिव मरीज पाए जाने के बाद मुंगेर जिला प्रशासन की परेशानी बढ़ गई है। सैफ की मौत के बाद जिला प्रशासन ने सैफ के संपर्क में आए लोगों का जांच करवाने के लिए 23 मार्च को भागलपुर से एक विशेष टीम को बुलवाया था और सैफ के संपर्क में आए 55 लोगों का जांच किया था, जिसमें सैफ के परिवार की एक महिला और एक बच्चा कोरोना पॉजिटिव मिला है, जिसका बेहतर इलाज के लिए जिला प्रशासन ने उन दोनों को भागलपुर भेज दिया है और शहर में बचाव कार्य में तेजी ला दी है। नगर निगम ने शहर के सभी वार्डों में छिड़काव करवाना शुरू कर दिया है।